हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, मैं आपके लिए हमेशा AutoCAD plans, submission drawings, Revit software के कोर्सेज और बहुत सारे कोर्सेज फ्री में आपके लिए लेके आता हूं। और आज इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसा ही एक submission drawing आपके लिए लेके आया हूं जिसके माध्यम से आपको समझ में आएगा कि अगर आपको submission drawing बनानी है तो इस फाइल का यूज करके आप कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो देखिए आज जो मैं आपके लिए प्लान लेके आया हूं ये वन आर के का प्लान है जिसमें ground plan, ground plus first storey है। ठीक है, और ये टोटल प्लान का एरिया 30 स्क्वायर मीटर का है और ये हमने ऑटोकैड में बनाया है। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका प्लान है। ठीक है, तो submission drawing जैसे मैं हमेशा आपको बताते रहता हूं, submission drawing एक काफी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, काफी इंपॉर्टेंट ड्राइंग है जिसके माध्यम से आपको अप्रूवल मिलता है उस घर का कंस्ट्रक्शन करने के लिए, उस बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करने के लिए। ठीक है, तो बेसिकली आपको सबसे पहले ये बनाना पड़ेगा कि आप क्या बना रहे हो, आप कौन से लोकेशन पे बना रहे हो, आप कौन से स्ट्रक्चर में बना रहे हो, कितना आपने एफएसआई लिया है, कितना एफएसआई अलाउड है, ओके, टोटल बिल्टअप एरिया कितना है और आपके घर की अरेंजमेंट कैसी है। इन चीजों को दर्शाने के लिए हम submission drawing बनाते हैं। ठीक है, तो submission drawing में बेसिकली काफी बुलेट पॉइंट्स आते हैं, जैसे कि ग्राउंड फ्लोर प्लान, अगर फर्स्ट फ्लोर है तो first floor plan, site plan, अगर आपको उसमें कुछ डिमोलिश करने वाले हो तो डिमोलिशन प्लान, आपका लोकेशन प्लान, ठीक है, फिर आपका कुछ स्ट्रक्चरल, जैसे हम यहाँ पे वाटर इंप्रेशन कुछ टैंक दे रहे हैं तो वो आप यहाँ, आपकी यहाँ पे आएगी, कंपाउंड वॉल या फिर आरसीसी का आप यहाँ पे कुछ दे सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद एरिया कैलकुलेशंस आप इसमें देखते हैं, फ्रंट एलिवेशन एंड सेक्शंस की डिटेलिंग आप यहाँ पे देते हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत सिंपल तरीके से बनाया गया एक प्लान है जो आपके काम में आएगा और इस प्लान को आप हमारे वेबसाइट पे जाके download कर सकते हैं जिसका नाम है Civilnotess.com। आप यहाँ पे आ सकते हैं, इस वेबसाइट पे आपको काफी सारे कोर्सेज फ्री में मिल जाते हैं, जैसे ई टैप हो गया, स्टैट प्रो हो गया, बिल्डिंग प्राइमावेरा हो गया, ऑटोकैड हो गया, ओके, ये सारे सॉफ्टवेयर आपको फ्री में सिखाए जाते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ आपको download पे क्लिक करने के बाद इनफैक्ट इस फाइल का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां पे जाके भी इसको download कर सकते हैं। ठीक है, चलो हम प्लान को डिस्कस करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस प्लान में हमारा एक ग्राउंड फ्लोर है, ये हमारा one R K ground plus first floor का प्लान है, जिसमें आप यहां से जा रहे हो, ये आपकी लिविंग हॉल है, फिर ये किचन आती है, टॉयलेट है आपका। यहां से आप ऊपर के स्टेयरकेस, स्टेयरकेस लेके ऊपर के फ्लोर पे जा रहे हो जहां पे आपने एक स्टोर बना के रखा है, और ये आपका टेरेस है। तो एक एकदम सिंपल सा प्लान है जिसका फ्रंट एलिवेशन हमने कुछ इस तरीके से बनाया है, ओके, और इसका सेक्शन अगर आप यहां से लेते हैं तो आपको देखेगा इस टाइप का आपका सेक्शन है। ठीक है, नाउ अभी आप यहाँ पे देखेंगे प्रॉपर तरीके से कि ये आपका एरिया कैलकुलेशंस है, ठीक है, मतलब 3.5 बाय 6.57, ओके, 22.9 और ग्राउंड का बिल्टअप एरिया आपका इतना हो गया, ठीक है। तो टोटल जो है दो, दो, दोस्तों ये आपका एक कंस्ट्रक्शन प्लॉट है आपका, ये एरिया कैलकुलेशन है, लेकिन टोटल जो हमारा वर्किंग है वो कितना है 3.5 बाय 8.57, ये हमारा टोटल प्लॉट है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एरिया स्टेटमेंट में बताएंगे कि भाई एरिया हमारा 30 स्क्वायर मीटर का है, जो हम जो एरिया एग्जिस्टिंग कुछ वहां पे है वो हम इसको तोड़ने वाले हैं, जो बिल्टअप एरिया कुछ डिमोलिश भी हमें करना है वो आपका 9.12 स्क्वायर मीटर है। ग्राउंड फ्लोर का जो बेसमेंट एरिया है जो हम यहाँ पे बनाया है, जो आप, आपको यहाँ पे दिखा है कि हम इतना कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, मतलब कैसे, देखिए 6.57 यहां से लेके यहां तक प्लस 3.5, मतलब इतना ही कंस्ट्रक्शन करने वाले पूरे प्लॉट में। तो क्या हुआ, हमारा कंस्ट्रक्शन कितना है 22.97 ग्राउंड फ्लोर के लिए और फर्स्ट फ्लोर के लिए 6.45। तो हम टोटल बिल्डअप कितना कर रहे हैं 29.45, मतलब पूरे 30 मीटर 30 स्क्वायर मीटर कारपेट में से हम 29.45 का क्या कर रहे हैं, बिल्डअप ले रहे हैं। तो हमारा एफएसआई कितना हो गया, 0.98 हो गया, और हमें ऑलो कितना किया है 1, मतलब आपका ड्राइंग अप्रूव हो सकता है, ठीक है। submission drawing में हमेशा हम शेड्यूल ऑफ ओपनिंग देते हैं, जैसे डोर की ओपनिंग हो गई, विंडो की ओपनिंग हो गई, ये साइजेस हम देते हैं कि क्या साइज का डोर हम दे रहे हैं, क्या साइज का हम विंडो दे, दे रहे हैं, कितना साइज का हम ओपनिंग दे रहे हैं, ये भी हम देते हैं। फिर हम लीजेंड्स भी यहाँ पे देते हैं कि प्लॉट बाउंड्री कौन सी है, वाटर लाइन कौन सी है, प्रपोज लाइन कौन सी है, ड्रेनेज लाइन कौन सी है। यहाँ पे हम थोड़ा की नोट देखें, फिर sign of owner, sign of architect और साइन ऑफ अथॉरिटी करके हम इसको अप्रूव कराते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमें submission drawing बनाते हैं। अगर आपको ये ड्राइंग Download करनी है तो आप हमारे वेबसाइट पे जाके इसको Download कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यहाँ पे क्लिक करके आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। So thank you so much guys, have a nice day, bye bye.